आज की वीडियो में हम बात करेंगे phone pe acount kaise banana है, phone pe ko kaise चलाना है, phone pe ko kaise इस्तेमाल करना है। अगर आप भी अपने phone pe को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसका कंप्लीट process आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। PAN card kaise add करना है, आधार कार्ड kaise add करना है, बैंक अकाउंट kaise add करना है, जो लॉगिन पिन होता है उसको kaise create करना है, जो आपको बैलेंस इंक्वायरी और cash withdrawal sorry cash transfer करने के काम में आता है, ये और भी बहुत सारे रिचार्ज वगैरह आप करते हैं तो उन सबके काम में आता है। तो phone pe का अकाउंट kaise banana है, लेकिन आपको उससे पहले ध्यान रखना होगा कि जिस मोबाइल नंबर से आप phone pe account बनाना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड होना चाहिए और आपके मोबाइल में भी वो ही सिम होना चाहिए जिससे आप phone pe इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो उसके बाद में आपको phone pe अपने मोबाइल में प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। प्ले स्टोर से phone pe download करने के बाद में आपको ये phone pe जो एप्लीकेशन इसको ओपन करना है। उसके बाद में देखिए परमिशन मांगेगा, आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए आपका मोबाइल नंबर दिखाया जाएगा। अगर आपका मोबाइल नंबर यही है जो इसने दिखाया है तो आप इसको क्लिक कर देंगे, नहीं तो यहाँ पर अपना जो 10 अंकों का मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर आपको डाल देना है जिस मोबाइल नंबर से आप phone pe इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर उस मोबाइल नंबर को डालेंगे। नंबर डालने के बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। हमने प्रोसीड पर क्लिक कर दिया। अब देखिए आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया गया है, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है या ऑटोमेटिक भी यहाँ से ले लेगा। अब यहाँ पर देखिए लोकेशन मांगी गई है, इस लोकेशन को आप अलाउ पर क्लिक करेंगे। फिर से परमिशन मांगी है, अलाउ पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर पूछा गया है आपसे कि यहाँ पर देखेंगे आप, आपसे पूछा गया है इनेबल स्क्रीन लॉक, यानी कि जो आपकी स्क्रीन में लॉक है वही लॉक आप लगाना चाहते हैं या अलग से यहाँ पर आप अपने फिंगर भी लगा सकते हैं इसमें, लेकिन हम फिंगर बाद में ऐड करेंगे। हम फ़िलहाल यहाँ पर do I later do it later पर क्लिक करके बाद में फिंगर वगैरह ऐड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस दिखेगा आपके phone pe के। जब आप शुरू में phone pe को इंस्टॉल करके उसको ओपन करोगे तो मोबाइल नंबर से तो हमने रजिस्टर्ड कर लिया है। और यहाँ पर देखेंगे ऐड बैंक अकाउंट को ऑप्शन दिया गया है, यहाँ से हम बैंक अकाउंट को ऐड करेंगे। तो जिस बैंक में आपका खाता है उस बैंक को आप सिलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे स्टेट बैंक में जो अकाउंट है उसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। अब देखिए बैंक को ये मैसेज भेजेगा उसी मोबाइल नंबर से जो मोबाइल नंबर आपका बैंक में रजिस्टर्ड है। तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब मैसेज आपका सेंड हो चुका है। अब ये आपके अकाउंट को जो है फैच कर रहा है। तो देखिए आपका जो अकाउंट है वो फैच कर लिया है और आपकी डिटेल जो अकाउंट की डिटेल है वो यहाँ पर आ चुकी है। Found one account with State Bank of India. यहाँ पर नाम दिया गया है उसका कस्टमर का और एफएससी कोड दिया गया है। अब देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है क्रिएट यूपीआई आईडी।
तो आप चाहते अपने नाम से U P I I D create कर सकते हैं, उसके बाद में at the rate A X L वगैरह या वाई बी एल वगैरह जो है आप लगा सकते हैं। तो हम यहाँ पर एडिट करेंगे इसे और हम नई U P I D यहाँ पर डालेंगे। तो हम यहाँ पर मोबाइल नंबर ही ऐड करेंगे और उसके बाद में वाई बी एल डाल देंगे। अपनी U P I D आप कुछ भी बना सकते हैं, अपने नाम से भी बना सकते हैं। उसके बाद में सेव पर क्लिक कर देंगे। U P I I D बनाने के बाद आपको प्रोसीड टू ऐड पर क्लिक कर देना है। आईडी क्रिएट होने के बाद अब देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है सेट यूपीआई पिन, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और अपना यूपीआई पिन बनाना है आपको। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है आपके स्टेट बैंक का लास्ट के अकाउंट नंबर दिए गए हैं और यहाँ पर आपको अपने जो एटीएम कार्ड है उसके लास्ट के छः अंक यहाँ पर डालने हैं। उसके बाद वैलिड अप टू यानी कि एक्सपायरी डेट आपको यहाँ पर डालनी होगी। उसके बाद आप यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पर इसकी जो एटीएम कार्ड के एक्सपायरी छः डिजिट होते हैं तो लास्ट के छः डिजिट आपको यहाँ पर डालने हैं और वैलिड अप टू यानी कि एक्सपायरी डेट होती है वो यहाँ पर आपको डालनी है। यहाँ पर देखिए डिटेल हमने डाल दी है, प्रोसीड पर हम क्लिक करेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने आएगा। अब देखिए यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर फिर से ओटीपी सेंड किया गया है। ओटीपी खुद ही यहाँ पर ले लेगा और हमें यहाँ पर राइट पर क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पर हमें छः अंकों का यूपीआई पिन यहाँ पर जनरेट करना है। स्टेट बैंक में छः अंकों का पिन बताता है ये, और अगर कोई और बैंक है आपका, यूनियन बैंक है या कोई और सा बैंक है, हो सकता है चार अंकों का पिन आपसे क्रिएट करने के लिए कहे। तो जो भी पिन आप रखना चाहते हैं ये वो पिन है जो आपके बैलेंस इंक्वायरी करने के लिए, मोबाइल रिचार्ज करने के लिए, बैलेंस ट्रांसफ़र करने के लिए काम आएगा। तो ये आपका यूपीआई पिन है। जब आप अमेज़ोन पे या गूगल पे चलाएंगे तो वहाँ पर भी आपका यही पिन काम करेगा। आपको एक ही पिन रखना है, गूगल पे हो, अमेज़ोन पे हो या पेटीएम हो। तो जो यूपीआई पिन आप यहाँ पर क्रिएट कर लेंगे वो सभी जो गूगल पे है, अमेज़ोन पे है या कोई और सा भी यूपीआई ऐप है उसमें भी यही पिन आपका काम करेगा। तो आपको यहाँ पर एक ही यूपीआई पिन क्रिएट कर लेना है। उसके बाद में फिर जब आप कोई अकाउंट बनाएं गूगल पे पर या अमेज़ोन पे पर तो वहाँ पर भी आपको यही पिन काम करेगा। तो हम कोई छः अंकों का पिन यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ पर देखिए यूपीआई पिन हमने क्रिएट कर दिया है। अब यहाँ पर थोड़ा सा process हो रहा है, अब थोड़ा सा वेट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे अकाउंट एडेड सक्सेसफुली, आपका अकाउंट सक्सेसफुली ऐड हो चुका है फ़ोन पे में। अब कभी अगर आपको अपना पिन रिसेट करना हो तो यहाँ से रिसेट कर सकते हैं। तो यहीं पर हम डन पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है हमारा। अब यहाँ पर आएंगे कंप्लीट your profile को आपको ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ से हम प्रोफाइल को कंप्लीट करेंगे।
अब यहाँ पर आपको देखिए कंप्लीट योर प्रोफाइल का ऑप्शन आ गया है। तो आपकी प्रोफाइल है जो है ज़ीरो परसेंट है, इसको हम कंप्लीट करेंगे फिनिश सेटअप पर क्लिक करके। अब यहाँ आपको अपनी प्रोफाइल क्लिक करनी है। तो देखिए वॉलेट आपका एक्टिवेट नहीं है, आपका फ़ोटो अपलोड नहीं है, आपका ऐड कार्ड और आपका एड्रेस भी यहाँ पर अपलोड नहीं है। तो कैसे करेंगे इसको? सबसे पहले एक्टिवेट वॉलेट पर हम क्लिक करेंगे। एक्टिवेट वॉलेट, हम आपके मोबाइल नंबर पर फिर से ओटीपी सेंड किया गया है। देखिए ओटीपी ऑटोमेटिक ले लिया है। अब आपका वॉलेट जो है एक्टिवेट हो चुका है, आप अपने वॉलेट में मनी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर कंप्लीट KYC पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अमाउंट डाल सकते हैं। कोई अमाउंट अगर आप कोई ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर अपना अमाउंट भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो अब यहाँ पर देखिए KYC करनी है आपको पैन कार्ड, पैन नंबर डालना है और पैन होल्डर नेम यहाँ पर आपको डालना है, पैन कार्ड नंबर और पैन होल्डर नेम। तो यहाँ पर हम KYC करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर चेंज करके driving licence, voter ID card, passport, NREGA job card ये दे सकते हैं। तो हम यहाँ पर पैन कार्ड सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर पैन नंबर डालेंगे, पैन कार्ड होल्डर का नेम डालेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। ये आपकी KYC होगी। डिटेल ऐड करने के बाद में सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ से आपको ये टॉपअप में बैलेंस ऐड करने के लिए भी बोल सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर एक रुपया या दो रुपये, पाँच रुपये ऐड भी कर सकते हैं इस वॉलेट को एक्टिवेट करने के लिए। तो हमें यहाँ पर सिर्फ एक रुपया ऐड करना है अपने वॉलेट में। तो प्रोसीड टू टॉपअप पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर अपने अकाउंट को दिखाएगा और पे रुपये वन पर क्लिक करके अब देखिए यहाँ पर वो पिन आपको डालना है जो यूपीआई पिन आपने क्रिएट किया था, तो वो यूपीआई पिन हम यहाँ पर डालेंगे। यूपीआई पिन हमने डाल दिया है। अब ये ट्रांजैक्शन कर रहा है हमारे बैंक अकाउंट से। तो आप देखेंगे आपके वॉलेट में एक रुपया ऐड हो चुका है। तो यहाँ पर हम देखेंगे ये आपका वॉलेट है, जो बैलेंस था यहाँ पर वो ज़ीरो था, अब आपका एक रुपया यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो आपका फ़ोनपे जो वॉलेट है वो एक्टिव हो चुका है। अब यहाँ पर हम बैक आएंगे तो देखिए 25% प्रोफाइल हमारी कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि हमारा जो वॉलेट है वो एक्टिवेट हो चुका है। अब फिर से हम इस प्रोफाइल को कंप्लीट करेंगे फ़ोटो अपलोड करके और कार्ड को ऐड करके और एड्रेस को ऐड करके। तो फ़ोटो आप ऐड कर देंगे अपना और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे ऐड न्यू का एक ऑप्शन है यहाँ पर सेव एड्रेस। तो यहाँ पर आपको अपना एड्रेस ऐड करना है। तो आप चाहें यूज करंट लोकेशन पर क्लिक करके अपनी करंट लोकेशन भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने क्लिक किया यूज करंट लोकेशन और देखिए ये ऑटोमेटिक यहाँ पर मैप आ चुका है और ये लोकेशन हमारी अपडेट हो रही है।
तो यहाँ पर आपकी लोकेशन को ये फैच कर लेगा, कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। और उसके बाद यहाँ पर आप अपने हाउस का फ्लैट, हाउस का या फ्लैट का या अपार्टमेंट का नंबर डाल सकते हैं, रोड रोड जो है वो डाल सकते हैं और लैंडमार्क ऑप्शनल है, वो चाहे तो आप डाल सकते हैं। और आपका वर्क है, अदर है या एड्रेस आपके होम का है, यहाँ पर सिलेक्ट करके उसको आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में कॉन्टैक्ट नेम यहाँ पर आप डाल सकते हैं और यहाँ पर सेव एड्रेस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारा एड्रेस भी ऐड हो चुका है। अब यहाँ हम फिर से बैक पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो आपकी प्रोफाइल जो है 50% कंप्लीट हो चुकी है। अब देखेंगे हमें क्या ऐड करना है यहाँ पर। अब देखिए ऐड एड्रेस और ऐड कार्ड, एड्रेस हमने ऐड कर दिया है तो अभी यहाँ पर ये ये भी ग्रीन हो जाएगा। आपके प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। आप देखेंगे यूपीआई सेटिंग है, उसके बाद यहाँ पर क्यूआर कोड दिए गए हैं। आप यूपीआई सेटिंग पर क्लिक करके अपनी यूपीआई आईडी देख सकते हैं। जब आपसे कोई कहे कि क्या आपका फ़ोन पे चल रहा है तो आप यहाँ पर इस यूपीआई आईडी को उसको बता देंगे या सेंड कर देंगे तो वो आपके इस यूपीआई आईडी पे बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकता है। इस तो इसको हम एक्टिवेट कर लेंगे। एक्टिवेट नाउ पर क्लिक करके कंटिन्यू करेंगे। इस आईडी को आप किसी को सेंड कर सकते हैं कॉपी करके। अगर वो आपसे कहे कि आपका फ़ोनपे या पेटीएम या गूगल पे चालू है तो आप अपनी यही आईडी उसको सेंड कर देंगे तो आप वो कोई भी ऐप इस्तेमाल कर रहा होगा वो आपके इसी ऐप में बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकता है। तो आपको ये ध्यान रखना है, इस आईडी को एक्टिवेट कर लेना है और जो जो आईडी आपकी यहाँ पर एक्टिवेट रहेगी उसी आईडी पर आपका बैलेंस ट्रांसफ़र किया जाएगा, वही आईडी आपकी एक्टिव रहेगी। तो आपको एक ही आईडी को यहाँ पर एक्टिवेट करना है। अब यहाँ पर नीचे दिया गया क्यूआर कोड का ऑप्शन, तो यहाँ पर आपके क्यूआर कोड मिल जाएंगे। आप चाहें तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं, किसी को शेयर भी कर सकते हैं और यहाँ से यूपीआई आईडी को कॉपी करके आप उसको कॉपी जो है सेंड कर सकते हैं। यहाँ आपका क्यूआर कोड है, इसको डाउनलोड करके किसी को शेयर कर सकते हैं। तो इस क्यूआर कोड को वो सर्च करेगा पेटीएम से, गूगल पे से या अमेज़ोन पे से या किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन से, तो वो आपके इसी क्यूआर कोड पर बैलेंस ट्रांसफ़र कर पाएगा। अब देखिए होम पर आएंगे तो यहाँ पर आपको चेक बैलेंस का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे चेक बैलेंस, यहाँ पर इस अकाउंट को हम क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर यूपीआई आईडी डालनी है आपको। यूपीआई आईडी डालने के बाद में आपके बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों अपना बैंक अकाउंट चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको बैलेंस ट्रांसफ़र करना है तो transfer money to contact to self और चेक बैलेंस। तो टू कॉन्टैक्ट का मतलब है कि अगर आपके मोबाइल में मोबाइल जो की जो लिस्ट है उसमें कॉन्टैक्ट नंबर ऐड हैं और वो फ़ोनपे या अमेज़ोन पे या गूगल पे इस्तेमाल कर रहे हैं तो यहाँ यहीं से आप उसको फ़ोनपे के द्वारा बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ऐसा उसका नाम सर्च करके।
और टू अकाउंट का मतलब है कि उसके खाते में आप यहाँ से बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं क्लिक करके, उसका बैंक खाता ऐड करेंगे यहाँ पर क्लिक करके, जिस खाते में सॉरी जिस बैंक में उसका खाता है सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ से उसके बैंक को आप सेलेक्ट कर लेंगे किस बैंक में उसका खाता है और उसको सेलेक्ट करने के बाद में आप उसका अकाउंट नंबर डाल सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर आपको सर्च करके दिखा देता हूँ, जैसे कि यूनियन बैंक हम सेलेक्ट कर लेंगे तो उसका अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर डालना है और उसके बाद में नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे तो उसका बैलेंस आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए एक नंबर देगा यू पी I D जो मैंने अभी अभी आपको बताया था, तो ऐड UPI ID पर क्लिक करके उसकी UPI ID आप यहाँ पर ऐड कर देंगे, जो मैंने अभी आपको बताई थी कि आईडी उसकी वेरीफाई करेंगे, उसके बाद बैलेंस ट्रांसफ़र कर पाएंगे। यहाँ पर UPI number, तो यहाँ पर यहाँ से उसका UPI number भी डाल सकते हैं ऐड UPI पर क्लिक करके, तो उसका मोबाइल नंबर भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं और उसको बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यहाँ से आप मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, डिश रिचार्ज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल रिचार्ज कर सकते हैं, रेंट पेमेंट है, लोन रीपेमेंट है, एजुकेशन फ़ीस है और यहाँ पर बाइक इंश्योरेंस है, कार इंश्योरेंस है और हेल्थ इंश्योरेंस है, पर्सनल एक्सीडेंट है, लाइफ टर्म इंश्योरेंस है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देखिए और भी बहुत सारी फ़्लाइट बुक कर सकते हैं, ट्रेन टिकट बुक बुक कर सकते हैं और बस टिकट बुक कर सकते हैं, होटल्स बुक कर सकते हैं, स्विगी से आप खाना मंगा सकते हैं, फास्टैग रिचार्ज कर सकते हैं आप यहाँ से, मिंत्रा पर कोई आप बाय कर सकते हैं, हॉटस्टार है, टिंडर है, जी फाइव है, तो यहाँ से इनका आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। स्टोर पर क्लिक करके आप स्टोर देख सकते हैं, यहाँ पर देखेंगे आप। और यहाँ देखिए इंश्योरेंस पर क्लिक करके इंश्योरेंस आप पे कर सकते हैं, इंश्योरेंस की LIC जैसे किस्त वगैरह होती हैं वो। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं यहाँ से इन्वेस्टमेंट पर क्लिक करके, और यह हिस्ट्री दिखाई जाती है यहाँ पर। इस तरीके से देखिए आपके टॉप ऑफ वॉलेट में एक रुपया ऐड किया था आपने, तो यहाँ पर आपको हिस्ट्री दिखाई जाती है। अब होम पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से दोस्तों फ़ोन पे आप इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर मन में कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट कर सकते हैं।